तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी लोग जानते हो कि अभी ठंडी पड़ने लगी है और अभी न्यू ईयर भी आ रहा है, इसलिए काफी ज्यादा ठंडा बढ़ चुकी है और ठंडी में सभी लोग रूम हीटर का यूज तो करते हैं। और जो रूम हीटर होता है काफी ज्यादा एक्सपेंसिव होते हैं अगर आप उसको मार्केट से खरीदते हो, और अगर आप उसको खरीद भी लोगे और जब आप उसको यूज करोगे ना और महीने के एंड में आपको पता चलेगा कि वो कितना ज्यादा बिजली कंज्यूम करता है। लिटरली आप अगर आप मीटर देखोगे ना, आपका जो मीटर है वो फड़फड़ाने लगता है अगर आप रूम हीटर को चलाते हो तो काफी ज्यादा बिजली वो कंज्यूम करता है। तो आज की इस वीडियो में आपको एक ऐसा छोटा सा कॉम्पैक्ट रूम हीटर बनाकर दिखाने वाला हूं। काफी कम दाम में वो heater बन जाएगा और वो ज्यादा बिजली भी नहीं खाएगा। तो heater बनाने के लिए मैंने कुछ लकड़ी के पीस कट कर लिए हैं और मैं इसका एक बेसिक सा डिजाइन बनाता हूं जो कि heater का होता है। तो मैंने यहाँ पर दो ब्लॉक कट कर लिए हैं और इन दोनों ब्लॉक के ऊपर मैंने दो दो होल यहाँ पर ड्रिल कर दिए हैं। तो मैं पहले इस लकड़ी के ब्लॉक को इसके एंड पे फेविक्विक की मदद से चिपका लूंगा ताकि हमको इसका एक बेसिक सा डिजाइन मिल जाए। तो मैं पहले एक ठो यहाँ पर चिपका लेता हूँ। तो देख सकते हो मैंने इसको चिपका लिया है और यहाँ पर इसका जो मेन कॉम्पोनेंट है, मतलब कि जो हमारा मेन चीज है वो है हमारा एक heater का रॉड। तो मेरे पास एक ग्लास वाली रॉड है, आप लोग देख सकते हो। इसके अंदर भी वही नाइक्रोम वायर होता है, लेकिन एक कम वोल्टेज का होता है और मैं यहाँ पर इसका यूज नहीं करने वाला हूं, मैं आपको बाद में बताऊंगा क्यों। और यहाँ पर मैं जो रॉड यूज करने वाला हूँ वो है यहाँ पर हमारा चीनी मिट्टी वाला, आप लोग देख सकते हो। इसकी एक खास बात है वो भी आपको वीडियो के लास्ट में बताऊंगा। उसके बाद यहाँ पर मैंने दो टोक मेटल के वॉशर लिए हैं और इन दोनों पर मैं वायर को लगाने वाला हूँ। तो यहाँ पर मेरे पास दो वायर है, तो सबसे पहले मैं इस वायर को छील लेता हूँ। तो इस वायर को मैं इस वॉशर से होते हुए कुछ इस प्रकार से यहाँ पर इसको फोल्ड कर दूंगा ताकि हमारी जो वायर है वो इससे ना निकले। आप चाहो तो यहाँ पर शोल्डर भी कर सकते हो वायर में, ठीक है, क्योंकि ये वॉशर पे शोल्डरिंग नहीं होगा, इसलिए आप वायर पे शोल्डर कर लेना ज्यादा सही रहेगा। तो यहाँ पर मैं इन दोनों वॉशर को इस वायर में कुछ इस प्रकार से फिक्स कर लूंगा। तो देख सकते हो मैंने इन दोनों वॉशर में इस वायर को लगा लिया है और अब मैं इस वायर को इस लकड़ी के बीच में जो हमने नीचे होल किया है वहां से इस वायर को निकाल लूंगा। और यहाँ पर मैं फाइबर स्लीव का यूज कर रहा हूं ताकि जब हमारा एलिमेंट गर्म हो तो हमारी वायर को कोई भी दिक्कत ना हो। और इसी प्रकार से मैं इस रेड वाली वायर को भी इस लकड़ी के ब्लॉक से निकालूंगा और यहाँ पर भी मैं फाइबर स्लीव को चढ़ा दूंगा। तो अब मैं इस heater के रॉड को इसमें लगाने वाला हूं। तो इसमें जो स्क्रू दिया हुआ है वहां से हम इस वॉशर को इसमें फंसा देंगे और इसको मैं लकड़ी के ब्लॉक में फिक्स करने वाला हूं। और इसी प्रकार से दूसरे वाले वायर को और इस ब्लॉक को यहाँ पर मैं लगा लेता हूँ और इस दूसरे ब्लॉक को मैं फेविक्विक की मदद से चिपका लूंगा ताकि ये हमारा एकदम स्टेबल हो जाए। और इसमें मैं एक रिफ्लेक्टर लगा रहा हूँ और ये जो रिफ्लेक्टर है मैंने एलईडी पैनल में से निकाला है और इसके पीछे का एक हैंडल भी मैं आपको दिखा देता हूं। तो इस हैंडल को मैंने यहाँ पर कुछ इस प्रकार से फोल्ड कर दिया है अपना एक डिजाइन बना के, ताकि जो हमारा हीट है वो पूरा हमारे तरफ आए, पीछे की तरफ हल्का सा भी हीट ना जाए। तो मैं इस हैंडल को स्क्रू की मदद से इसमें टाइट कर ले रहा हूं और इसको मैं यहाँ पर इस लकड़ी में लगाने वाला हूं। और आप लोग देख सकते हो यहाँ पर अच्छे तरीके से फिक्स नहीं हो रहा है। तो यहाँ पर मैं इस एल्यूमिनियम के हैंडल को हल्का सा नीचे की तरफ फोल्ड कर रहा हूँ और अब आप देख सकते हो ये यहाँ पर अच्छे तरीके से फिक्स हो चुका है। तो यहाँ पर मैं इसको स्क्रू की मदद से टाइट कर लेता हूं। तो आप लोग देख सकते हो हमारा रिफ्लेक्टर यहाँ पर लग चुका है और इसको मैंने स्क्रू की मदद से टाइट कर लिया है। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो सामने का जो पूरा पोर्शन है वो पूरा खाली है और यहाँ पर इसको खाली छोड़ना सही नहीं रहेगा, ये थोड़ा रिस्की हो सकता है। तो यहाँ पर मेरे पास एक एल्यूमिनियम का मैश है जिसको जाली भी कहते हैं, नेट, तो मैं इसको यहाँ पर लगाने वाला हूँ। अगर आपके पास स्टील का है तो आप वो लगाना ज्यादा सही रहेगा। तो मैंने इस नेट को इसी के साइज का कट किया है और आप लोग देख सकते हो यहाँ पर नीचे जहां हमने स्क्रू लगाया वहां पर मैंने इस प्रकार से मार्क कर लिया है ताकि मैं इसको कट कर सकूं, ठीक है। तो मैंने इसको मार्क कर लिया है और ऊपर की तरफ जहां पर हमको फोल्ड करना है वहां पर अभी मैं मार्क पहले कर लेता हूं। तो आप लोग देख सकते हो मैंने इसको फोल्ड कर लिया है और ये इसमें अच्छे तरीके से फिट बैठ रहा है और इसको मैं स्क्रू की मदद से फिट करने वाला हूं। तो यहाँ पर मैं पहले मार्क कर लेता हूं जहां पर हमको स्क्रू लगाना है। तो आप लोग देख सकते हो मैंने इसमें स्क्रू लगा लिए हैं ऊपर की तरफ और नीचे की तरफ, और यहाँ पर बीच में मैंने स्क्रू नहीं लगाया क्योंकि यहाँ पर थोड़ा अच्छा मुझे डिजाइन लगा इसलिए मैंने यहाँ पर स्क्रू नहीं लगाया। और अब इसकी वायर को भी सेट कर लेते हैं और आप लोग देख सकते हो यहाँ पर हमारी जो वायर है वो थोड़ी पतली है, आप इसकी जगह पर मोटे वायर का यूज करना ज्यादा सही रहेगा। तो यहाँ पर मैं इसको ऐसे नॉर्मली नहीं छोड़ने वाला हूँ, उसके लिए यहाँ पर मैं फाइबर स्लीव का यूज करूंगा। तो मैंने इस लकड़ी के नीचे कुछ इस प्रकार से कट बना लिया है ताकि मैं इस वायर को इसके नीचे से निकाल सकूं। तो यहाँ पर मैं इस फाइबर स्लीव को इस वायर के ऊपर चढ़ा लेता हूं, लेकिन उससे पहले मैं यहाँ पर इसका साइज ले लेता हूं। तो देख सकते हो मैंने स्लीव को इस वायर के ऊपर चढ़ा लिया है और इसके बाद मैं इसके साइड में पूरा फेविक्विक लगा दूंगा ताकि हमारी जो वायर है वो ना हिले। और इसी प्रकार से मैं पूरा इस वायर को नीचे भी ले जाऊंगा और वहां पर भी मैं फेविक्विक लगा दूंगा ताकि हमारी जो वायर है वो लूज ना बैठे। और जिस होल पे हमने इस रॉड को अटकाया है ना वहां पर भी आप एमसील को लगा देना ताकि आपको करंट का झटका ना लगे, क्योंकि देख सकते हो यहाँ पर ये पूरा ओपन है। और मैं इस रेड वायर में भी स्लीव चढ़ा लेता हूँ और इसको भी मैं यहाँ पर फेविक्विक में से चिपका लूंगा। तो आप लोग देख सकते हो कि हमारा जो heater है वो बनकर तैयार हो चुका है और अब यहाँ पर सिर्फ वायर लगाने की देरी है। तो यहाँ पर मैं इस वायर को कट कर लेता हूँ और यहाँ पर मैं एक लंबी सी वायर को जोड़ लेता हूँ। और पहले बता दूं, आप यहाँ पर मोटी वाली कॉपर वायर का यूज करना, यहाँ पर मेरे पास नहीं है तो मैं आपको सिंपली समझाने के लिए इस पतली वायर का यूज कर रहा हूँ, लेकिन ये भी उतनी भी पतली नहीं है, काम चल जाएगा इससे भी। तो अब इसको मल्टीमीटर से पहले चेक कर लेते हैं और यहाँ पर हमने इस मल्टीमीटर को बजर के रेंज पे सेट किया और यहाँ पर जब आप इन दोनों प्रोब को आपस में टच करोगे तो हमारी जो वैल्यू है वो टू से लेके जीरो तक दिखाएगी। और यहाँ पर जब मैंने इन दोनों रॉड के वायर के साथ इसको कनेक्ट किया तो हमारी जो वैल्यू है यहाँ पर थोड़ी बढ़ गई, देख सकते हो 66 68, क्योंकि यहाँ पर इसमें थोड़ा सा रेजिस्टेंस बनता है, ठीक है। तो अब इसको चेक करके देखते हैं। यहाँ पर मैं इसमें पहले प्लग लगा लेता हूँ। तो अब मैं इसको चालू करता हूँ और यहाँ पर हमने इस प्लग को लगा दिया है और आप लोग देख सकते हो यहाँ पर ये पूरी तरीके से शॉक प्रूफ है, यहाँ पर हल्का सा भी करंट नहीं आ रहा है। तो यहाँ पर मैं इस heater के रॉड में इसको टेस्ट करके दिखाता हूँ, देख सकते हो यहाँ पर इस टर्मिनल पर नहीं आ रहा है। दूसरे तरफ मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ तो देख सकते हो यहाँ पर इसमें पूरा करंट आ रहा है, मतलब हमारा जो heater है वो चालू हो चुका है। तो यहाँ पर थोड़ा देर रुकते हैं तो देख सकते हो हमारी जो रॉड है वो गर्म होना स्टार्ट हो चुकी है और यहाँ पर ये थोड़ा सा रेड भी हो चुका है, मतलब कि रेड हॉट यहाँ पर हो चुका है। तो एक बात आपको मैं बताता हूँ चीनी मिट्टी वाले रॉड की, अगर आप इसको एक बार गर्म करते हो ना तो काफी देर तक ये गर्म रहता है। और इसी की जगह अगर आप ग्लास वाली रॉड का यूज करोगे तो वो जल्दी तो गर्म हो जाएगा, एकदम जल्दी रेड हॉट हो जाता है, लेकिन उतनी ही जल्दी वो ठंडा भी पड़ जाता है और इसकी गर्मी काफी दूर तक महसूस होती है। फ्रेंड्स, आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना, शेयर करना इस वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। आप चाहो तो मैं Instagram पर फॉलो कर सकते हो, लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तब तक के लिए thanks for watching.